हेलो एवरीबॉडी, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे VPN के बारे में। लास्ट वीडियो में हमने देखा था routing and remote access service में how to configure NAT and PAT. तो आज हम देखेंगे फायरवॉल के सेक्शन में VPN को VPN कैसे कनेक्ट करते हैं। और इस पूरे स्टडी के लिए सेम नेटवर्क का हम लोग यूज़ करते हैं जो पहले लास्ट वीडियो हम लोग नेट पैट में किया था। इसमें इतना ही अंतर है कि हम लोग राउटर वन पे हम लोग नेट पैट किया था, नेट पैट सेम कॉन्फ़िगर्ड है राउटर वन के ऊपर, और इसके ऊपर हम लोग VPN कॉन्फ़िगर करेंगे। यहाँ पे स्लाइटली मैंने चेंज किया है आईपी एड्रेसिंग में, 64 120 31 24 बिट लिया मैंने। लास्ट टाइम मैंने 30 बिट लिया था, इस टाइम 24 बिट लिया और ये आईपी इसका इस तरह का रखा। यहाँ पे हम लोगों ने विंडोज़ 2022 सर्वर्स रखे थे एज ए क्लाइंट, इस टाइम हम लोग विंडोज़ 10 रखते हैं। इस वीडियो हम लोग क्या करेंगे कि configure router as a VPN server. इस राउटर को हम लोग VPN server बनाएंगे। जब भी हम लोग क्लाइंट कंप्यूटर से VPN को कनेक्ट करते हैं, VPN को कनेक्ट करने का पर्पस क्या होता है कि ये इंटरनल में जो भी रिसोर्स हैं इनके access, for example domain controller का रिसोर्स चाहिए, वेब का चाहिए या सर्वर टू या किसी का आरडीपी चाहिए, है ना, तो ये एक्सेस हम लोग यहाँ पे बाहर के नेटवर्क से भी कर सकें। इसके लिए क्या करते हैं कि ये ये कंप्यूटर ये कनेक्ट करेगा VPN server को और VPN will authenticate और इनके पास एक अलग एक आईपी आ जाएगा, आईपी रेंज, जो कि प्रोडक्शन के आईपी रेंज का प्रोडक्शन के आईपी रेंज का होगा। तो प्रोडक्शन के आईपी रेंज का आने का मतलब है कि कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन हो रहा है और ऑथेंटिकेशन हो रहा है, जिसमें सर्वर वन डोमेन कंट्रोलर भी आएगा पिक्चर में और VPN भी आएंगे पिक्चर में। इसके ऊपर VPN और डोमेन कंट्रोलर के बीच में कम्युनिकेशन होगा, ऑथेंटिकेशन होगा। इन सब के लिए हमारे पास हम लोग क्या करते हैं, NPAS server करते हैं। पहले विंडोज़ 2000 सर्वर में इसका नाम था RADIUS. RADIUS आज भी इसको बुलाते हैं, इसके न्यू नाम दिया गया है, ये है NPAS server. Server one पे हम लोग NPAS करेंगे। इसके बाद यहाँ पे देखिए AD will be the main authenticating server. Configure the client machine to connect to the production network. Client machine पे हम लोग VPN client configure करेंगे। Able to access the production resources including web server, web server, RDP, जो जो भी रिसोर्सेज हैं हमारे इंटरनल प्रोडक्शन डोमेन में, ये बाहर चले आएंगे। ये काम कैसे करते हैं, कॉन्फ़िगरेशन करते हैं, वन बाय वन हम लोग देखते हैं। VPN कॉन्फ़िगर करने के लिए हमारे पास ऑलरेडी एक सर्वर है राउटर, इसी के सर्वर के ऊपर हम लोग VPN कॉन्फ़िगर करेंगे। क्लाइंट कंप्यूटर है विंडोज़ 10, इस क्लाइंट कंप्यूटर को हम लोग कनेक्ट करेंगे एज ए VPN क्लाइंट, जो कि प्रोडक्शन के एनवायरनमेंट से कनेक्ट हो जाएगा। VPN कॉन्फ़िगर करने के लिए राउटर पर राइट क्लिक करिए और जो ऑप्शन आपको दिख रहा है उसको सिलेक्ट करिए। इसमें नेक्स्ट करते हैं।
इसमें बहुत सारे अदर ऑप्शंस हैं लाइक VPN, NAT। इसमें हम लोग कस्टम कॉन्फ़िगरेशन सेलेक्ट करेंगे एंड क्लिक नेक्स्ट। यहाँ पे NAT और LAN राउटिंग पहले से था तो उनको भी सिलेक्ट कर लेंगे और VPN भी सिलेक्ट करेंगे, तीनों सिलेक्ट करेंगे। Click next and then finish and then start this service. Routing and remote service तो स्टार्ट हो गया। अब राउटर पे क्लिक करते हैं, प्रॉपर्टीज पे जाते हैं। इस प्रॉपर्टीज में देखिए बहुत सारे टैब में से एक टैब है सिक्योरिटी। इस पे हम लोग को विंडोज़ ऑथेंटिकेशन या RADIUS ऑथेंटिकेशन हम लोग को कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। तो चलिए इसको कॉन्फ़िगर करते हैं। कॉन्फ़िगर पे हम लोग क्लिक करते हैं। इसमें ऑप्शन है ऐड करने का। ये जो सर्वर वन है ये डोमेन कंट्रोलर है, इसी के ऊपर हम लोग RADIUS और NPAS service install करेंगे। इसी सर्वर वन का नाम हम लोग यहाँ पे ऐड करते हैं, server one dot Avin's office dot com. यहाँ पे हम लोग कॉन्फ़िगर करते हैं शेयर्ड की और सीक्रेट की। इस की का यूज हम लोग करेंगे VPN और RADIUS server के बीच के कम्युनिकेशन के लिए। यहाँ पे मैं ऐड कर रहा हूँ कि one two three four five six. इस की को याद रखिए, इस की का यूज हम लोग करेंगे RADIUS server के कॉन्फ़िगरेशन के time. Now click on OK and then OK and wait for some time. Next है ऑथेंटिकेशन मेथड। इस ऑथेंटिकेशन मेथड में देखिए M S CHAP version two है, Microsoft challenge handshaking protocol version two. E A P का हम लोग यूज़ नहीं करेंगे यहाँ पे। इसके लिए सर्टिफिकेट सर्विस चाहिए जो कि हम लोगों ने इंस्टॉल नहीं किया है अपने एनवायरनमेंट में, इसलिए हम लोग M S CHAP version two का ही यूज़ करेंगे। विंडोज़ अकाउंटिंग, अकाउंटिंग का यूज़ हम लोग करते हैं VPN users के लॉगिन और लॉग ऑफ के ट्रैकिंग के लिए। कितना टाइम किया, कितना देर किया, ये सारे ट्रैकिंग के लिए हम लोग अकाउंटिंग का यूज़ करते हैं। अभी हम लोग इसका यूज़ यहाँ पे नहीं करते हैं। Now click on OK, it will restart the routing and remote access service and wait for some time. जब तक ये सर्विस स्टार्ट हो रहा है, हम लोग इंस्टॉल करते हैं RADIUS और NPAS role को सर्वर वन पे। Now select the role, network policy and access services, add the features, next, and then, then select the option to reboot the server once done, then finish. ये सर्विस तो स्टार्ट हो गया। IPv4 टैब पे आते हैं, यहाँ पे DHCP को एनेबल रखेंगे और इसमें जो ऑप्शन है use the following adapters to obtain DHCP, इसमें हम लोग VMnet 3 को सिलेक्ट करते हैं। VMnet 3 वो नेटवर्क अडेप्टर है जो कि हमारे प्रोडक्शन एनवायरनमेंट से कनेक्टेड है। The role is installed and server is rebooted. You can see here NPAS service in server manager.
Open administrative tool, the network policy services. Now click on NPAS local, configure VPN or dial-up, then select virtual private connection here and then click add. यहाँ पे ऑप्शन है फ्रेंडली नेम का। फ्रेंडली नेम में हम लोग वो नेम एंटर करते हैं जो राउटर का इंफॉर्मेशन, जिससे हमें ये पता चले कि ये राउटर का इंफॉर्मेशन। तो हम लोगों ने यहाँ पे राउटर का ही नाम डाल दिया है राउटर। उसके बाद VPN का आईपी एड्रेस हम लोग यहाँ पे डालते हैं। देन यहाँ पे शेयर्ड स्क्रीन सेक्शन है, यहाँ पे देखिए वो आपको की की रिक्वायरमेंट होगी जो हम लोगों ने VPN बनाते टाइम की का यूज़ किया था। मैनुअल सेलेक्ट करिए और वही की का एंटर करिए one two three four five six. Click on click OK and then click next. Authentication method में हम सिलेक्ट करेंगे M S CHAP version two. E A P के लिए चाहिए सर्टिफिकेट। अगर आप इसे कॉन्फ़िगर करेंगे तो इसके लिए सर्टिफिकेट चाहिए जो अभी है नहीं, तो हम लोग इसको स्किप करेंगे, एम एस चैप ही लेंगे। Then click next. यहाँ पे हम ग्रुप ऐड करते हैं। ये एक्टिव डायरेक्टरी के ग्रुप हैं जो आप ऐड कर सकते हैं। इस ग्रुप के जो मेंबर्स होंगे वो एक्सेस करेंगे, वो लॉगिन कर सकेंगे VPN से। ये ग्रुप कोई भी हो सकता है जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग ग्रुप है, domain admins, domain enterprise admin, कोई भी ग्रुप हो सकता है, या फिर आप एक नया ग्रुप बना सकते हैं। नया ग्रुप बनाने के लिए एडी पे जाइए, एडी पे जा करके आप एक नया ग्रुप बना सकते हैं कोई भी ओयू के अंदर। इस ग्रुप को बनाने के लिए हम लोग सिलेक्ट करेंगे ग्लोबल सिक्योरिटी ग्रुप। इसका नाम रख सकते हैं G S remote VPN user something like this. उसके बाद इसमें यूज़र को ऐड करिए। आप किसी भी यूज़र को ऐड करना चाहते हैं, यहाँ पे हमने एडमिन को ऐड किया है। ये ग्लोबल ग्रुप को जिसे हम लोगों ने अभी बनाया है, इसको हम लोग डोमेन एडमिन में भी ऐड कर सकते हैं। Click on member of and then you can add to the domain admin group as well. अभी आते हैं यहाँ पे और यहाँ पे हम लोग ऐड करेंगे ग्रुप्स, और यहाँ पे मैंने दोनों ही ग्रुप्स को ऐड किया है। डोमेन एडमिन ग्रुप्स को भी ऐड करते हैं और जो हम लोगों ने बनाया है अभी G S remote VPN users, उसको भी हम लोग यहाँ पे ऐड करेंगे। Then click on next. Next करने के बाद ये मिलता है इनपुट आउटपुट फिल्टर का। इनपुट आउटपुट फिल्टर में हम ये कॉन्फ़िगर कर सकते हैं कि किस पर्टिकुलर सबनेट या पोर्ट को ही ऑथेंटिकेशन होना चाहिए। इसके स्किप करते हैं और आगे बढ़ते हैं। एन्क्रिप्शन को भी स्किप करके आगे बढ़ते हैं। रियल्म नेम क्या होता है, चलिए हम इसको समझने का कोशिश करते हैं। रियल्म नेम को समझने के लिए हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं। दो तरह से हम लोग लॉगिन करते हैं। For example Avins office dot com and back slash and then user name डालते हैं। तो यहाँ पे जो ये जो है डोमेन हम लोग डाल रहे हैं, this is called realm name, realm name. या फिर हम लोग यूज करते हैं एडमिन At Avin's office dot com. तो ये हो गया हमारा रीआल्म नेम। यूजर जब भी लॉगिन करेगा VPN पे, ऑटोमेटिकली उसे मिलेगा एक डोमेन नेम। उसे डोमेन नेम बैकस्लैश लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, डोमेन नेम इसके सिर्फ इतना ही फैसिलिटी है। तो यहाँ पे हम लोग रियल्म नेम को स्किप करते हैं और आगे बढ़ते हैं। Click next, just see the information and then click finish. NPS console में RADIUS client पे क्लिक करते हैं। राइट साइड में RADIUS क्लाइंट्स जितने भी हैं वो कॉन्फ़िगर किए हुए दिखेंगे। यहाँ तक हम लोगों ने VPN और राउटर को कॉन्फ़िगर कर लिया है और RADIUS को भी कॉन्फ़िगर कर लिया है। नेक्स्ट हम लोग कॉन्फ़िगर करेंगे CLIENT कंप्यूटर को। CLIENT कॉन्फ़िगर करने के लिए हम लोग जाते हैं नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर पे। नेटवर्क शेयरिंग सेंटर में setup, new connection, then connect to workplace, next and then use my internet connection VPN select करेंगे एंड नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग ऑप्शन लेंगे I will setup internet connection later. Then here we have to enter the IP address of the VPN, uh, that was 64 120 31, then create. ये कनेक्शन क्रिएट हो गया। ये आपको कनेक्शन देखने को मिलेगा चेंज नेटवर्क अडेप्टर सेटिंग्स में। यहाँ पे VPN कनेक्शन आ गया। Double click on this connection. यहाँ पे देखिए हम लोगों ने जब बनाया है इस पर आ सकता है। कनेक्ट करिए और ये क्रेडेंशियल आपको एंटर करने को पूछ रहा है। यहाँ पे क्रेडेंशियल नहीं दे करके आप एडिट में जाते हैं और यहाँ पे आप क्रेडेंशियल डाल सकते हैं avinsoffice.com और administrator and then enter the password as well and then save it. Save करने के बाद go to back and connect. Let's see, it should connect now. Yes, it is connected. अब हम लोग को ये देखना है कनेक्शन होने का मतलब क्या है। इसको हम लोग जूम करते हैं और समझते हैं इसके कनेक्शन को। कनेक्शन का टाइप देखिए, ये VPN कनेक्शन है। इसके DNS सफिक्स में देखिए avinsoffice.com को मिला है। IP एड्रेस में देखिए 20 और DNS 10 मिला है। VPN के कनेक्शन का वैलिडिटी हम लोग राउटर पे भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप पाएंगे VPN पे, यहाँ पे देख रहे हैं रिमोट एक्सेस CLIENT है। यहाँ पे राइट साइड में एक कंप्यूटर तो कनेक्टेड है ऑलरेडी। ये कब से कनेक्टेड है? 1 मिनट 29 सेकेंड। आप रिफ्रेश करिए, 1 मिनट 29 सेकंड 40 सेकेंड्स। ये अभी हम लोग ने जो कनेक्ट किया है उससे ये कनेक्टेड है। इस कनेक्शन को और समझने के लिए हम लोग DHCP पे चलते हैं और देखते हैं कि कौन से सबनेट से क्या IP मिल रहा है।
यहाँ पे देखिए जो भी आईपी डीएचसीपी से मिल रहा है वो किसको मिल रहा है, router dot Avin's office dot com को मिल रहा है। यहाँ पे देखिए बहुत सारे आईपी मिल रहे हैं, सारे के सारे आईपी एक ही सर्वर को जा रहे हैं। ये कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है, इसको समझने के लिए हम लोग को जाना पड़ेगा राउटर के ऊपर। राउटर पे आते हैं और पोर्ट के ऊपर क्लिक करते हैं। पोर्ट के ऊपर जब आप क्लिक करेंगे, इसमें देखेंगे राइट साइड में बहुत सारे पोर्ट ओपन हैं जो कि VPN पोर्ट हैं। ये सारे पोर्ट हैं जो जो डीएचसीपी से आईपी लेकर के रिजर्व रखते हैं और जब भी ये कम्युनिकेशन होता है ये आईपी प्रोवाइड करते हैं। अगर हम लोग डिस्कनेक्ट करें तो क्या ये जो आईपी मिला है ये आईपी रिलीज हो जाएगा या कम्युनिकेशन नहीं होगा? चलिए एक बार इसको डिस्कनेक्ट करते हैं और देखते हैं। डिस्कनेक्ट करने के बाद जो आईपी कॉन्फ़िगरेशन है वो हम लोग देखते हैं। यहाँ पे जो VPN था पहले, अभी वो कुछ नहीं है, सिर्फ ईथरनेट है और कुछ भी नहीं। इसको फिर से हम कनेक्ट करते हैं और देखते हैं क्या होता है। दोबारा कनेक्ट करने के बाद फिर ये कनेक्ट हो गया, VPN आ गया और देखिए इसमें जो आईपी एड्रेस आया है वो this time something different. Client computer से हम लोग वेबसाइट ओपन करने की कोशिश करते हैं जो हम लोगों ने प्रोडक्शन में बनाए थे। A W S dot Avin's office dot com के लिए देखते हैं ये ओपन होता है या नहीं। ये तो ओपन हो गया। दूसरी वेबसाइट भी ओपन करके देख लेते हैं वन बाय वन। ये भी हो गया। चलिए वेबसाइट को पिंग करके देखते हैं। A W S dot Avin's office dot com ping हो रहा है, गुड, दैट्स गुड. अभी VPN को डिस्कनेक्ट करते हैं और देखते हैं कि पिंग और वेबसाइट ओपन होता है। Disconnect and then let's see ping. Ping तो नहीं हो रहा है, रिजॉल्व भी नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है। वेबसाइट रिफ्रेश करके देखते हैं, वेबसाइट भी क्या है, यानी कम्युनिकेशन बंद हो गया अगर हम लोगों ने VPN डिस्कनेक्ट किया तो। तो ये था VPN. Thank you very much for watching. Like and subscribe and comment. If you have question, just, uh, enter the question, write the question, I'll answer.